प्रसून जी जब लिखते हैं तो उनकी कलम बिल्कुल दिल, हर हर भारतीय के दिल में जो है उसे लफ्जों में पिरो देते हैं। प्रसून जोशी जी नमस्कार और तहे दिल से आपका शुक्रिया कि आप हमारे साथ जुड़े। आपने कुछ पंक्तियां लिखी हैं, पहले तो मैं चाहूंगी कि आज वो पंक्तियां आप जरूर सुना दीजिए क्योंकि हरदीप पुरी जी भी हमारे साथ हैं और दर्शक भी सुनना चाहते हैं।
बिल्कुल नाविका जी, पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद, हरदीप सिंह जी को भी प्रणाम। आ, मैं देखिए, मैं इस कविता को सुना चुका हूं या मैंने आपको भेजी है। इससे पूर्व मैं उल्लेख करना चाहता हूं उस कविता का जो मैंने तब लिखी थी जब हम हम चंद्रयान के मिशन पर सफलता के बहुत करीब पहुंचकर भी नहीं पहुंच पाए थे। तो मुझे लगता है कि आवश्यक है कि हम याद करें उस क्षण को भी। कई बार क्या होता है, हम अपनी जो नहीं कर पाते हैं उसको बहुत जल्दी भुला देते हैं, उससे बहुत कुछ सीखने की आवश्यकता होती है। तब मैंने ये लिखा था कि फिर से हम संकल्प उठाकर और त्वरा से निकलेंगे, फिर से हम संकल्प उठाकर और त्वरा से निकलेंगे, नस नस धनुष डोर खींचेंगे, विजय गगन पर लिख देंगे, जाग उठी है जोत हृदय में, अब इसको है चैन कहां, अंधकार से जाकर कह दो उजियारे ही जीतेंगे। ये मैंने तब लिखी थी कविता, और आज जो मैंने आपको भेजी है कविता वो आपको मैं सुना देता हूं। चंद्रयान की टीम ने देखो कैसा अद्भुत काम किया। सुधांशु जी, चंद्रयान की टीम ने देखो कैसा अद्भुत काम किया, युगों युगों से सूत काटती अम्मा को आराम दिया। चंद्रयान की टीम ने देखो कैसा अद्भुत काम किया, युगों युगों से सूत काटती अम्मा को आराम दिया। यही चांद मांगा करता था मोटा एक झिंगोला, यही चांद मांगा करता था मोटा एक झिंगोला, इसी चांद का मुंह टेढ़ा था, यही था वो अलबेला। अब मैया से जिद न करेंगे बाल कृष्ण मुस्काएंगे, अब मैया से जिद न करेंगे बाल कृष्ण मुस्काएंगे, चंद खिलौना हाथ में लेकर लीला नई रचाएंगे। और हम भी, और हम भी अब पास से जाकर देखेंगे बस घूर के, और न कहेंगे चंदा से हम चंदा मामा दूर के।
बहुत सही कहा आपने, अब चंदा मामा दूर के नहीं रहे, चंदा मामा पास आ गए हैं। और कविता दिल को छूने वाली, आज का लम्हा, आज का ये पल दिल को छूने वाला और हर भारतीय का दिल और सीना जो है वो गर्व से चौड़ा करने वाला।